नमस्कार बच्चों, आज अपन बी ए पार्ट सेकंड में जो अभिज्ञान शाकुन्तलम का पांचवा अंक है, उस पांचवें अंक की चर्चा कर रहे हैं यहाँ पे। जैसे ही राजा के पास में जो ब्रह्मचारी हैं, कण्व ऋषि के शिष्य, वो ब्रह्मचारी जब आते हैं वहाँ पे तो उनके आगमन पर राजा थोड़े से व्यथित हो जाते हैं और इस प्रकार की आशंका करते हैं कि भाई क्या कारण है इनके आगमन का, क्या कारण हो सकता है इस प्रकार से। वो बात करते हुए कह रहे हैं कि किम तावद व्रती नाम उपोढ़ तपसा विघ्न तपो दूषितम धर्मारण्य चरेशु केनचित प्राणेशु असचेष्टितम आहोस्वित प्रसवो मम अपचरित विस्तंभितो विरुधाम इत्य आरूढ़ बहुप्रतर्कम अपरिच्छेद आकुला में मने। यानी मेरा मन इस प्रकार से व्याकुल हो रहा है कि भाई इनके जो आगमन का क्या कारण हो सकता है, ये सोच के मेरा मन इस प्रकार से बार बार ये व्याकुल हो रहा है, सोच रहा है इस प्रकार से। किम तावत उपोढ़ तपसाम व्रतिनाम तपे विघ्न दूषितम, कि क्या इस प्रकार से जो भयंकर तप करने वाले जो <clears throat> ये जो ऋषि लोग हैं, इन ऋषियों का इस प्रकार से जो तप है उसमें विघ्न ही दूषितम, यानी किसी ने इनके ऊपर इस प्रकार से विघ्नों से इनके यज्ञ अनुष्ठानों को दूषित कर दिया। यानी जहां वन में जो राक्षस प्रवृत्ति के लोग होते हैं, जो बुरी प्रवृत्ति वाले लोग होते हैं, कि क्या किसी ने इनके यज्ञों में व्यवधान पैदा कर दिया, क्या इनके यज्ञों को नष्ट भ्रष्ट कर दिया, या धर्मारण्य चरेसु प्राणेशु केनचित असचेष्टितम, या इस तपोवन में विचरण करने वाले जो जीव जंतु हैं उनके साथ में इस प्रकार से किसी ने बुरी चेष्टा की है, अनुचित व्यवहार किया है। इस प्रकार से जो प्राणी हैं, लोग हैं, जो भी रहते हैं उसमें, उनके साथ में किसी ने इस प्रकार का बुरा व्यवहार किया है। आहो अथवा मम अपचरित विरुधाम प्रसव स्तंभितम, या मेरे अपचरित के कारण, मेरे बुरे इस व्यवहार के कारण, यानी मैंने कोई इस प्रकार का गलत काम किया है जिससे लताओं का फलना फूलना आदि रुक गया। इति आरूढ़ बहुप्रतर्कम, यानी शंकाओं से व्याप्त जो मेरा मन है वो अपरिच्छेद आकुलाम अस्ति, यानी किसी निश्चित निर्णय पर पहुंचने के कारण व्याकुल हो रहा है इस प्रकार से। तो राजा कहते हैं कि भाई निश्चित रूप से ये यहाँ पे आए हैं तो इनके आगमन का क्या कारण हो सकता है, कि क्या इस प्रकार से जो भयंकर तप करने वाले जो ऋषि मुनि हैं इनकी तपस्या में किसी ने व्यवधान पैदा किया है, क्या इस प्रकार से इनकी तपस्या में कोई इस प्रकार से कोई <clears throat> विघ्न पैदा कर रहा है, या इस प्रकार से जो जो तपोवन आदि में विचरण करने वाले जो प्राणी हैं, इस प्रकार से उन प्राणियों के साथ में किसी ने असद व्यवहार किया है या फिर मेरे बुरे व्यवहार के कारण, मेरे कुकृत्यों के कारण या मेरे इस प्रकार से बुराइयों के कारण लताओं ने फलना फूलना आदि इस प्रकार से छोड़ दिया है। इस प्रकार अन्य अनेक प्रकार की शंकाओं से घिरा हुआ राजा इस प्रकार से सोचता है कि मेरा मन इस प्रकार से किसी निश्चित मत पे न पहुँचने के कारण इस प्रकार से व्याकुल हो रहा है। फिर जैसे जो ब्रह्मचारी आए थे, वो ब्रह्मचारी जैसे राज दरबार में पहुँचते हैं तो राज दरबार में पहुँचते हैं, जो अपनी स्थिति है, उन स्थिति को इस प्रकार से कहते हुए कहते हैं, सारंगराव कहता है, सारदत्त, महाभागे कामम नरपतिर अभिन्न स्थित असौ, न कश्चित वर्णानाम अपत अपकृष्टौ भजते, तथापि इदम शाश्वत परिचित विविक्तेन मनसा जनाकीर्णम मन्ये हुत वही हुत वह परितम ग्रहम एवं। कि यानी हम जो एकांत में रहने वाले लोग हैं, यहाँ अचानक हम यहाँ आए हैं तो ऐसा लग रहा है जैसे अग्नि से हुत वह परित एवं ग्रहम, अग्नि से घिरे हुए घर के समान इस प्रकार से मैं इसे महसूस कर रहा हूँ। भाई सब चीज बहुत अच्छी है। महाभागे कामम नरपति अभिन्न स्थित, यानी भले ही ये जो मर्यादा पालक राजा है, अभिन्न स्थिति वाला, इसकी स्थिति बदलती नहीं है, मर्यादा पुरुषोत्तम है ये, लेकिन ऐसा होते हुए भी, बहुत सौभाग्यशाली होते हुए भी इसके राज्य में, इस राजा के राज्य में वर्णाना अपकृष्ट अभिकश्चित अपथम न बसते, यानी कोई जो निम्न वर्ण का व्यक्ति है वो भी इस प्रकार से बुराई वाले रास्ते को नहीं अपनाता, कोई इस प्रकार से गलत मार्ग का अनुसरण नहीं करता। लेकिन तथापि इदम जनाकीर्णम, इस जन से आकीर्ण भीड़ भाड़ से व्याप्त जो ये यहाँ पे लोग इकट्ठे हो रहे हैं इस राज दरबार में, तो शाश्वत परिचित विविक्तेन, या निरंतर एकांत में रहने से अभ्यस्त मन वाला मैं हुत्व परितम ग्रहम इव मन्ये, कि यानी जैसे अग्नि से घिरे हुए घर के समान इस प्रकार से अपने आप को मान रहा हूँ। जैसे सारदत्त कहता है, सारंगराव कहता है कि सारदत्त हम यहाँ पे आए हैं, भले ही ये राजा मर्यादा पुरुषोत्तम है, बहुत सर्व चीजों का इस प्रकार से इसका इनके राज्य में सब चीजों के आनंद है, और कोई निम्न वर्ण का व्यक्ति भी इस राजा के राज्य में बुरे मार्ग का अनुसरण नहीं करता, यानी कोई भी गलत मार्ग का अनुसरण नहीं करता। और हम वन में रहते हैं तो वन में रहने से हम एकांत के अभ्यस्त हो गए हैं, तो एकांत में रहने के कारण इस भीड़ भाड़ वाले इस जगह पर जैसे ही हम आए हैं तो मुझे ऐसा लग रहा है जैसे अग्नि से घिरे हुए घर के समान मैं अपने आप को महसूस कर रहा हूँ। यानी जो इस प्रकार का कोलाहल हो रहा है, जो इस प्रकार की यहाँ पे हा हुल्ला हो रहा है, इससे ऐसा लगता है जैसे अग्नि से घिरे हुए घर में हम फंस गए हों, और मैं ऐसा इस प्रकार से अपने आप को महसूस करता हूँ। भाई भले ही ये सब चीजों के आनंद है इस राज्य में और कोई भी इस प्रकार से बुराई का मार्ग नहीं अपनाता, लेकिन हम एकांत में रहने से अभ्यस्त मन वाले हम इस प्रकार से ऐसा महसूस कर रहे हैं कि मानो जैसे अग्नि से घिरे हुए घर के समान इस प्रकार से अपने आप को महसूस कर रहा हूँ। धन्यवाद, आज इतना ही।